हलो गाईस, स्वागे दे आग सब का फिर से एक बार टाप 10 क्लासेश के क्रेस कोर्स में जैसा कि हम लोग कल परागड के बारे में पढ़ चुके थे परागड हमारा दो प्रकार का होता है, एक होता है स्वापरागड, एक होता है पर परागड हम लोग इन सब के बारे में आध्यन कर चुके थे पिर आज जो हम लोगों का टौफिक है वह है स्वपरागड़, सिल्फ पालिनेशन वा परपरागड़, क्रास पालिनेशन में अंतर, यह बोर्ड एक्जाम में तीन नमबर का पुस्ता है, तीन अंतर लिगना होता है, यह बो गाईस जो हम लोगों का पला स्वापरागड का प्रथम अंतर है स्वापरागड हम एक बार आप लोगों को फिर से बता दे स्वापरागड वापरागड होता है जिसमें एक ही पुस्प के पराग को से मुक्त परागड उसी पुस्प के वर्थिकाग पर जाकर निसेचन की क्रिया को पूड करते हैं तो उसे हम लोग स्वपरागड कहते हैं और परपरागड परपरागडवा प्रक्रिया होती है जिसमें एक पुस्प के पराग कोस से मुक्त पराग कर उसी जाद के किसी दूसरे पुस्प के और पर परागड कर जाकर निसेचन की क्रिया को पूड करते हैं उसे हम लोग स्वापरागड कहते हैं और परपरागड परपरागड वापरागड होता है जिसमें एक पुस्प के पराग को से मुक्त परागड उसी जाद के किसी दूसरे पुस्प के वर्तिकागर पर किसी माध्यम के द्वारा जाकर निशेचन की क्रिया को पूड करते हैं तो उसे हम लोग स्वापरागड बोलते हैं तो आईए स्वाप परागण वह परागण में हम लोग अंतर लिखते हैं स्वाप परागण में तभी तो इनमें स्वाप परागण की क्रिया होती है द्विलिंगी पोस्ट में होते हैं गाइज जो हम लोगों का पहला अंतर है वह है स्वाप परागण में द्विलिंगी पोस्ट होते हैं पिराई हम लोग पर परागण में लिखते हैं पर परागण में पर परागण में एक लिंगी पोस्प एक लिंगी पोस्प वा द्वी लिंगी पोस्प दोनों होते हैं गाइस जो आम लोग का स्वा पर परागण में पहला अंतर है स्वा परागण में दो लिंगी पोस्प होते हैं वाँ पर परागण में दो लिंगी वा एक लिंगी दोनों पोस्प होते हैं अब जो हम लोगों का दूसरा अंतर है स्वाप रागण में स्वाप रागण में माध्यम की आवस्चता नहीं होती है स्वाप रागण में माध्यम इसे हम लोग बोलते हैं एजेंट माध्यम की आवस्चता माध्यम की आवस्चता नहीं होती है नहीं होती है और पर परागण में माध्यम की आवस्चता होती है पर परागण में माध्यम की आवस्चता होती है पर इसके परशाद हम लोगों का जो तीसरा अंतर है वह है स्वपरागण स्वपरागण की क्रिया में स्वपरागण की क्रिया में पाउधों के पूस्प में पुम के सर दोनों साथ साथ परिपक्व होते हैं दोनों साथ साथ परिपक्व होते हैं दोनों साथ साथ परिपक्व होते हैं जो आम लोगों का स्वपरागण में तीसरा अंतर है वह है स्वपरागण की क्रिया में पाउधों के पुस्प में पुम के सर वह है इस्त्री के सर दोनों साथ साथ परिपक्व होते हैं जब साथ साथ परिपोक को होंगे तो जो पुंकेशर के पराग को से मुख्त पराग कर होगा वह चिपचिपा वर्तिका पर चला जाएगा और सल्यन की क्रिया को पूड करेगा और जो पर परागड होता है पर परागड में पर परागड की क्रिया में पर परागड की क्रिया में पौदो के पुस्प में पौदो के पुस्प में, पौदो के पुस्प में, पुम के सर वा इस्थरी के सर, पौदो के पूस्प में पूंग के सर हुआ है इस्त्री के सर साथ साथ बिकसित नहीं होते हैं साथ साथ बिकसित नहीं होते हैं साथ साथ बिकसित या परिपक्व बिक्सित आप परिपक्वन नहीं होते हैं और गाइस अब जो हम लोगों का चौता अंतर है वह है स्वप परागड की क्रिया में स्वप परागड की क्रिया में पुम के सर वह इस्त्री के सर इस प्रकार विवस्थी तो होते हैं इस प्रकार विवस्थी तो होते हैं इस प्रकार विवस्थी तो होते हैं कि उनमें परागड की उनमें परागड वर्तिकागर पर आसानी से आ जाते हैं स्वप परागड की प्रकिया में पुस्प वा इस्त्री के सर इस प्रकार विवस्थी तो होते हैं कि उनमें परागड कर वर्तिकागर पर आसानी से आ जाते हैं अब जो हम लोगों का पर परागड में चोटा अंतर है वा इस पर परागड की प्रकिया में पर परागड की प्रकिया में पुंके सर वा इस्त्री के सर पुंके सर वा इस्त्री के सर इस प्रकार विवस्थीत है इस प्रकार विवस्थीत होते है होते हैं कि पराग कर वर्तिकागर पर न आ सके पराग कर वर्तिकागर पर न आ सके फिर गाइस जो हम लोगों का इसमें पाचवा अंतर है, हुआ है, स्वपरागड, स्वपरागड की क्रिया से, स्वप परागड की क्रिया से प्राप्त पुस्व में प्राप्त पुस्व में सुगंध वर सुगंध वर मकरंद नहीं होता है सुगंध वर मकरंद नहीं होता है और इसके कुछ पुस्व में और इसके और इसके कुछ पुस्व में पुस्व और इसके कुछ पुदों के पुस्व सदयो बंद रहते हैं सदयो बंद रहते हैं गाइज इसमें जो पाच्वा अंतर है वह है स्वपरागड की क्रिया से प्रात पुस्व में मकरंद वर सुगंध नहीं होता है तो इसके कुछ पुदों के पुस्व ऐसे होते हैं जो सदयो बंद रहते हैं तो उनमें सवपरागड की क्रिया होती है फिर इसमें पर परागड की क्रिया से परपरागण की परपरागण की क्रिया से प्राप्त पोस्प में सुगंध वर मकरंद होता है सुगंध वर मकरंद होता है तथा इसके पोस्प के जननांग खुले रहते हैं यहां हम लोगों का हो गया है पाच अंतर जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता दिया कि यहां बोड एक्जाम की द्रिस्ट से बहुत ही मातपूर प्रस्ण है यहां दो यहां तीन नंबर लेके बोड एक्जाम में पूस्प आए तो आईए फिर से हम आप लोगों को एक बार बता देते हैं तो जो इसमें पहला अंतर है वह स्वा परागण में द्रिस्ट पूस्प होते हैं अब द्रिस्ट क्या होता है तो हम आपको बता दे द्रिस्ट पूस्प होता है जिसमें नर्व माधा भाग दोनों एक ही पूस्प में इस्तित होते हैं उसे हम लोग द्रिस्ट कहते हैं तो इसमें जो आम लोगों का पहला अंतर है वह है स्वा परागण में दो लिंगे पुस्प होते हैं और पर परागण में दो लिंगे वह एक लिंगे दोनों पुस्प होते हैं हम आप लोगों को बता दे एक बार फिर से एक लिंगे पुस्प एक लिंगी पुस्प वा पुस्प होता है जिसमें या तो नर भाग उपस्तित होता है या तो मादा भाग उपस्तित होता है एक लिंगी पुस्प वे पुस्प होते हैं जिसमें नर या मादा भाग उपस्तित होता है और दी लिंगी पुस्प वे पुस्प होते हैं जिसमें पर पर परागड में माध्यम की आवसकता क्रिया पुंकेसर दोनों साथ-साथ-परिपक्ष्ट होते हैं और पर परागड की क्रिया में पुस्पो के पुंकेसर वा इस्त्रीकेसर दोनों साथ साथ विक्सित नहीं होते हैं फिर इसमें जो हम लोगों का चवता अंतर है वह है स्वाप परागड की क्रिया में पुंकेसर वा इस्त्रीकेसर इस प्रकार विवस्तित रहते हैं कि पुंकेसर से निकलने वाला परागकर पुस्पो के इस्त्रीकेसर भाग वर्तिकागर पर आसानी से पहुच जाता है वह इसमें वह स्वप पर परागर की क्रिया में पुंकेसर वह इस्त्रीकेसर इस प्रकार विवस्तित रहते हैं कि इनमें जो परागड़ होते हैं वह वर्तिकागर पर नहीं पहुच सकते हैं पिर इसमें हम लोगों का जो पाचवा अंतर है वह अंतर है स्वापरागड़ की क्रिया में प्राप्त पोस्प सुगंद योग्त सुगंद वह मकरंद हीन होते हैं और ताथ इनमें सुगंधवा मकरंद नहीं पाया जाता है तता इसमें से कोछ पुस्प ऐसे होते हैं जो सदेव बंद रहते हैं तता पर परागण की क्रिया से प्राप्त पुस्प सुगंधवा मकरंद युक्त होते हैं वह इनके पुस्प के जननांग भाग खुले रहते हैं तो guys यह हो गया हम लोगों का self pollination और cross pollination में different तो अब यह हम लोगों का हो गया तो I hope अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like केजिए और channel पर पहली बार आये हो तो channel को subscribe केजिए जो आप लोगों का doubt हो वा comment करके पूछिए आपके doubt को out किया जाएगा मिलते हैं फिर आज से next class में तब तक के लिए जय इन जय भार